दोस्तों एसएससी द्वारा काफ़ी बड़ी वैकेंसी निकाली गई साल 2022 के लिए। ये जो वैकेंसी है SSC Phase 10 के लिए निकाली गई है, जिसमें वैसे तमाम छात्र छात्राओं को मौका मिल सकता है जो केवल 10वीं पास है या जो 10वीं पास कर चुके हैं वो अब 12वीं भी पास कर दिए तो उनको भी मौका मिलेगा। और जो छात्र छात्रा है ग्रेजुएशन पास कर चुके हैं या उससे भी अधिक एजुकेशन क्वालिफिकेशन उनके पास है तो ऐसे तमाम छात्र छात्राओं को मौका मिलेगा। इसमें 2000 से भी अधिक पदों पर इस बहाली को निकाली गई, जिसके लिए ऑनलाइन आवेदन फॉर्म भी जो है फिलअप होना शुरू हो चुका है। आज के इस वीडियो में हम आपको कंप्लीट प्रोसेस बताएंगे कि कैसे इसके लिए अप्लाई करना है। यदि आप मैट्रिक पास है या इंटर पास है या स्नातक पास है तो कैसे आप इस फॉर्म को फिलअप करेंगे और साथ ही कैसे इसके लिए आवेदन करना है, क्या क्वालिफिकेशन रहना चाहिए। उसके अलावा भी हम बहुत सारे डिटेल में इस वैकेंसी के बारे में समझाने वाले हैं। वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो एक लाइक ज़रूर करें, साथ ही चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आने वाले वीडियो का जो भी नोटिफिकेशन होगा आपको मिल सकेगा। चलते हैं अपने स्क्रीन पर और पूरी जानकारी बताते कि कैसे इसके लिए रजिस्ट्रेशन करना है, कैसे फॉर्म भरना है, कैसे पेमेंट होगा, कंप्लीट जानकारी आपको दिखाते हैं।
SSC Phase 10 के बारे में डिटेल में जानने के लिए आपको आना होगा Online Update STM dot in का ऑफिशियल Website पे, और यहाँ पे लेटेस्ट जॉब वाले सेक्शन में देखेंगे SSC Phase 10 recruitment 2022 देखने को मिलेगा, जिसमें सारी जानकारी को मेंशन कर दी गई है कि कैसे कैसे क्या होगा, सिलेक्शन प्रोसेस क्या होता है, क्या आपका एज रखा गया, ये कंप्लीट प्रोसेस आकर एक बार आप पढ़ सकते हैं। कितना सीट है, किस कैटेगरी के लिए रखा गया, ये भी डिटेल आप यहाँ पे बताई गई है। आवेदन की प्रक्रिया इसका जो है 12 मई से स्टार्ट हुआ है और अंतिम तिथि 13 जून 2022 रखा गया है। एग्जाम आपका जून जुलाई में इसका कंडक्ट कराया जाएगा। जो भी छात्र छात्रा है इसका फॉर्म भरना चाहते हैं आप आवेदन कर सकते हैं। यहाँ पे देखेंगे आपको डायरेक्ट ऑप्शन मिलता है ऑनलाइन अप्लाई का, आप इस पर क्लिक करके अप्लाई कर सकते हैं। जहाँ पे दो ऑप्शन है, एक रजिस्ट्रेशन करने का है, एक लॉगिन करने का। अगर आप इसका नोटिफिकेशन डाउनलोड करना चाहते हैं यहाँ से रीड कर सकते हैं। ऑफिशियल Website पे जाना चाहते हैं इस पर क्लिक करेंगे, आप ऑफिशियल Website पे आएंगे और यहाँ पे देखेंगे यहाँ पे 12 मई को एक नोटिफिकेशन आई है फेज 10 का। आप इस पर क्लिक करके सारे सिलेक्शन प्रोसेस तक का जो डिटेल है आप आकर यहाँ से समझ सकते हैं और कहाँ कहाँ कितना वैकेंसी रखा गया किस जोन के लिए, वो कंप्लीट गाइड आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो एक बार आकर ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी आप पढ़ सकते हैं। डायरेक्ट रजिस्ट्रेशन करने की प्रोसेस बता रहे हैं तो एक ऑप्शन मिलता है रजिस्ट्रेशन करने का, इस पर क्लिक करेंगे, आपके सामने रजिस्ट्रेशन फॉर्म खुलेगा जो कि 3 स्टेप में आपको फिलअप करना होगा। सबसे पहले अगर आपके पास आधार कार्ड है तो एस करेंगे, जो भी आपका आधार नंबर होगा डालेंगे, आधार नंबर को कंफर्म करेंगे और यहाँ पे नीचे आना है, आपका जो भी नाम होगा आप ये नाम डालेंगे। ध्यान रखेंगे जो भी नाम आप डालेंगे वो आपके मार्कशीट से मैच करना चाहिए, इस चीज़ को खास ध्यान रखिएगा 10th के मार्कशीट के अनुसार।
उसके बाद यहाँ पे उस नाम को वेरीफाई करना है। फिर अगर आपका नाम कभी आपने चेंज करवाया तो इस कर कर आप वो बता सकते हैं, नहीं कराया तो नो पे क्लिक करेंगे। पिताजी का जो भी नाम है आप डालेंगे टेंथ के मार्कशीट के अनुसार, उसको वेरीफाई करने करेंगे। माताजी का जो भी नाम होगा डालेंगे, उनको वेरीफाई करेंगे। अपना डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करेंगे और वो डिटेल को फिर से वेरीफाई करना है। मैट्रिकुलेशन का डिटेल पूछा जाएगा, जैसा आपने किस बोर्ड से पढ़ाई किया है, यहाँ पे सारा बोर्ड का नाम मिलता है। आप जिस भी बोर्ड के छात्र होंगे उसको सिलेक्ट करेंगे। फिर से दोबारा से उस बोर्ड को आपको क्या करना है, सिलेक्ट करना है। नीचे आना है, यहाँ पे रोल नंबर आपको डालना है। ध्यान रखें रोल नंबर जब डालेंगे तो यहाँ पे रोल कोड आपको मेंशन नहीं करना है, रोल नंबर आपको डालना है, उसी रोल नंबर को वेरीफाई करना है। पासिंग ईयर यहाँ से सेलेक्ट करना है, उस पासिंग ईयर को दोबारा से कंफर्म करना है। फिर नीचे आएंगे, आपका जेंडर जो भी होगा मेल फीमेल आप अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट करेंगे और आपका जो भी हायर एजुकेशन होगा जहाँ तक आप पढ़े होंगे वो आप सेलेक्ट करेंगे। बहुत सारे छात्र छात्राएं मैट्रिक ही पास है तो मैट्रिक आप सेलेक्ट करेंगे, इंटर है तो इंटर करेंगे। अगर आप ग्रेजुएट है तो आप ग्रेजुएट सेलेक्ट करेंगे। आप अपने अकॉर्डिंग इस डिटेल को डालेंगे। मोबाइल नंबर को डालेंगे, उसी मोबाइल नंबर को दोबारा से कंफर्म करना है कि ईमेल आईडी को डालना है, ईमेल आईडी को कंफर्म करना है और आपका जो भी स्टेट होगा यहाँ से स्टेट को सेलेक्ट करेंगे और एक ऑप्शन मिलता है सेव का, सेव वाले पे क्लिक करेंगे।
इस प्रकार आपको देखने को मिलेगा कि आपका रजिस्ट्रेशन जो है सक्सेसफुल हो चुका है और ये चौदह दिनों के लिए वैलिड होता है। चौदह दिन के अंदर में आपको इसको चेक करना होगा। ईमेल आईडी को जब खोलेंगे तो स्पैम फोल्डर में आपको एक मेल भेजा जाएगा जो कि एक्टिवेशन के लिए होता है। इसको क्लोज करेंगे, जब उस पर क्लिक करेंगे तो इस प्रकार आपका जो रजिस्ट्रेशन है दिखाएगा कि आपका रजिस्ट्रेशन हुआ है, जो कि रजिस्ट्रेशन नंबर भी आपको यहाँ पे जनरेट हो जाएगा। इस नंबर को आपको नोट डाउन के रखना है क्योंकि ये रजिस्ट्रेशन नंबर आपको आगे भी काम देगा, क्योंकि काफ़ी एसएससी का जो अभी भी आप फॉर्म भरेंगे तो ये आपको काम देगा। तो जो भी आपको वो रजिस्ट्रेशन नंबर मिला होगा उस नंबर को यहाँ पे डालना है और जो पासवर्ड आपने क्रिएट किया था या जो पासवर्ड अभी आपको टेम्प्रोरी के तौर पे मिला है उसको डालकर लॉगिन करेंगे तो यहाँ पे आपको सबसे पहले पासवर्ड चेंज करने की आवश्यकता पड़ेगी। जैसे पासवर्ड आपको जो भी ओल्ड है, जैसे आपके मेल पे जो भी गया होगा उस पासवर्ड को यहाँ पे आपको डालना है। फिर नए पासवर्ड को जो भी आप बनाना चाहते हैं उसको यहाँ पे डालना है, फिर उसी को कंफर्म करना है। फिर एक ऑप्शन मिलता है आपको सबमिट का, आप सबमिट वाले पे क्लिक करेंगे। सबमिट पे क्लिक करते ही आपका पासवर्ड सक्सेसफुली चेंज हो जाता है। उसके बाद आपको यहाँ पे क्लोज करने का ऑप्शन मिलता है, क्लोज पे क्लिक।
उसके बाद आपका रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुली हो जाता है। लॉगिन करने के लिए एक ऑप्शन मिलता है लॉगिन का, लॉगिन वाले पे क्लिक करेंगे। जो भी आईडी पासवर्ड आपको मिला होगा उस आईडी और पासवर्ड को डालेंगे। इस कैप्चा को इस बॉक्स में डालेंगे। एक ऑप्शन मिलता है लॉगिन का, आप लॉगिन वाले पे क्लिक करेंगे। लॉगिन करने के बाद इस प्रकार का डैशबोर्ड आएगा, जहां पे आपका जो भी वैकेंसी अभी हाल में चल रही होगी वो ऊपर देखने को मिलेगा, जैसे फेज टेन दो हज़ार बाईस है। और यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है अप्लाई का, आप इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद कुछ बेसिक डिटेल जो पहले से आपका फिलअप होगा वो सारा डिटेल देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपको बताना होगा कि किस रीजनल से आपको इसको फॉर्म को भरना है। आप यहाँ पे सारा रीजनल का देखने को मिलेगा, आप जिस भी रीजनल को सिलेक्ट करेंगे उसका यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा और पोस्ट कोड आपको डालना होगा। ध्यान रखेंगे इस पोस्ट कोड को डालने से पहले एक बार आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन आप इस वेबसाइट से आकर इसको डाउनलोड करेंगे, जहाँ पे सारी जानकारी को मेंशन कर दी गई है। आप नीचे जब स्क्रॉल करते आएंगे तो यहाँ पे सारा डिटेल बता दी गई है। जैसे सपोज हमने सेंट्रल रीजनल डाला है तो यहाँ पे नोटिफिकेशन में जब आप आएंगे यहाँ पे छियासी नंबर पेज पे टोटल 120 पेज का ये नोटिफिकेशन है। तो यहाँ पे सभी जो रीजनल है उसका नोटिफिकेशन आया है कि किस रीजनल में कितना सीटें हैं, किस कैटेगरीज वाइज, और साथ ही उसके लिए क्या क्वालिफिकेशन रखा गया वो भी यहाँ पे मेंशन कर दी गई है। तो जैसा अगर मान लीजिए सेंट्रल रीजनल के लिए हम बात कर रहे हैं तो अगर कोई छात्र यहाँ पे जिनका क्वालिफिकेशन इंटर पास है तो यहाँ पे देख सकते थे कि इंटर पास में जैसे एससी में कितना सीट है, एसटी में जैसे इस कोड के लिए जैसे आप यहाँ पे देखेंगे एक कोड है वन जीरो वन डबल टू, जब आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे अगर आप एसटी के छात्र होंगे तो इस कोड को अगर आप डालेंगे तो कोई बेनिफिट आपको मिलेगा नहीं, क्योंकि यहाँ पे आपके कैटेगरी में कोई सीट निर्धारित नहीं की गई है। यहाँ पे एससी वाले जो छात्र है इसको सेलेक्ट करेंगे तो उसको बेनिफिट मिल सकता है, ओबीसी वाले को और जनरल वालों को, लेकिन एसटी वालों को कोई बेनिफिट नहीं मिलेगा। तो इस प्रकार पहले आकर आप देख ले, जो भी यहाँ से आप जब फॉर्म भरेंगे तो आपसे यहाँ पे कोड डालने के लिए बोला जाएगा। तो इस कोड को डालने से पहले जैसे यहाँ पे एक कोड है, जैसे डबल वन फाइव डबल टू एक कोड है, तो इस कोड को जब आप यहाँ पे डाल रहे हैं तो उससे पहले यहाँ पे उस कोड के बारे में डिटेल आप समझ लीजिए कि उस कोड में आप जिस कैटेगरी में आ रहे हैं वहाँ पे कोई सीट है या नहीं है। जैसे हमने बताया कि डबल वन फाइव डबल टू जो एक ये कोड है, जिसके लिए यहाँ पे आप देखेंगे ओबीसी में मात्र जो है दो सीटें रखा गया है। तो यहाँ पर आकर आप एक बार देख लेंगे, वो भी यहाँ पे जो दो सीटें हैं वो जनरल के लिए रखा गया है। तो अगर आप जनरल से आते हैं तो आपको बेनिफिट मिल सकता है, तभी इस कोड को चयन करें। अगर नहीं आते तो फिर इस कोड को आप चेंज करें। जितने सारे कोड दिए गए सभी कोड पे आपको बता दिया गया कि आपका सीट कितना है, तो इस अकॉर्डिंग आपको जो है यहाँ पे कोड को डालना है, इस चीज़ को खास ध्यान रखिएगा। और इस कोड को डालेंगे तो आपका जो प्रोफाइल है, पोस्ट का जो नाम है आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा और इस पोस्ट के लिए क्या क्वालिफिकेशन रखा गया आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। एक चीज़ ध्यान रखिएगा, क्वालिफिकेशन ऐसा नहीं है कि मैट्रिक, इंटर और ग्रेजुएशन है, ये यहाँ पे मेंशन आपको कर दिया गया है। जैसे बहुत सारे ऐसे पोस्ट है जहाँ पे मैट्रिक ही सिर्फ मांगा गया है, मैट्रिकुलेशन आपको देखने को मिलेगा, तो यहाँ पे आप मैट्रिकुलेशन वाले पोस्ट को भी सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आएंगे, जो भी इनका डिटेल है, नोटिफिकेशन अगर आपने रीड किया है तो यहाँ पे टिक करेंगे। फिर आपको जो भी एग्जाम का सेंटर रखना चाहता है उसको सिलेक्ट करेंगे। यहाँ पे जो भी सेंटर बनाया गया है उसी का यहाँ पे लिस्ट आपको देखने को मिलेगा। तो एक बार आप जहाँ भी सेंटर रखना चाहते हैं उस सेंटर को देख लेंगे और उसको सिलेक्ट करेंगे। तीन प्रेफरेंस आपको यहाँ पे देना होगा। यदि आप एक्स सर्विसमैन हैं तो आप यहाँ पे बताएंगे तो उसके अकॉर्डिंग कुछ डिटेल आपको यहाँ पे डालना होगा, जैसे आपने ज्वाइनिंग कब किया है, कब आपने डिस्चार्ज हुआ है, ये जानकारी आपको डालना होगा। अगर नहीं है तो यहाँ पे नो वाले पे क्लिक करेंगे, इस डिटेल को आपको नहीं डालना है।
डायरेक्ट आपको नीचे स्क्रॉल करते हुए आ जाना है। नीचे जब आप आएंगे तो यहाँ पे कुछ डिटेल को डालना होगा। जैसे अगर मान लीजिए इस पोस्ट के लिए जो भी एज रखा गया है, अगर 18 से 25 है, आपका उम्र 25 से अधिक हो गया तो एज में छूट आप ले सकते हैं। एस करके आप यहाँ पे जानकारी बता सकते हैं कि किस प्रकार का आपको छूट चाहिए, ओबीसी के अकॉर्डिंग आ रहा है या सेंट्रल गवर्नमेंट के अकॉर्डिंग आ रहा है, वो बताएंगे। अगर एज में छूट नहीं चाहिए तो नो पे क्लिक करेंगे, इस डिटेल को आपको नहीं डालना होगा। उसके बाद यहाँ पे आपको बताना होगा कि आपका जो इस पोस्ट के लिए क्वालिफिकेशन है, ये क्वालिफिकेशन आपका है या नहीं है। उसके बाद यहाँ पे जो भी आपका सब्जेक्ट रहा होगा वो सब्जेक्ट यहाँ से सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पे आप बताएंगे 25 नंबर कॉलम में आपका यहाँ पे बोला जा रहा है कि आप इंडिकेट करिए आपका हायर एजुकेशन क्या है, वो आप बताएंगे। और यहाँ पे डिटेल पूछा जा रहा है वर्क एक्सपीरियंस का। वर्क एक्सपीरियंस अगर आपने किया है, बहुत सारे ऐसे पोस्ट है जिसके लिए वर्क एक्सपीरियंस भी मांगा जा रहा है, तो उस अकॉर्डिंग का अगर आप पोस्ट रखी सेलेक्ट किया है तो उसके लिए नोटिफिकेशन को पढ़िए किसके लिए क्या वर्क एक्सपीरियंस मांगा गया है, तो वो अगर आपके पास है तो डालिए, अन्यथा ये डिटेल सबको डालना ज़रूरी नहीं है, जो पोस्ट आपने सेलेक्ट किया उसके अकॉर्डिंग होना चाहिए। उसके बाद नीचे आना है, फोटो का जो साइज रहेगा 20 से 50 के बीच, जिसके लिए यहाँ पे सिंपल बताया गया कि फ़ोटो इस प्रकार होना चाहिए। आप इसको जो है जूम करके देख सकते हैं, इस अकॉर्डिंग फ़ोटो होगा। कहीं भी इस बार डेट और ये आपका ये जो डेट और नेम लिखना रहता था वो इस बार नहीं लागू किया गया, तो आपको वो चीज़ को खास ध्यान रखना है, नहीं लगाना है। फिर आपका जो सिग्नेचर होगा उसको डालना है। उसके बाद नीचे आएंगे और यहाँ पे बोला जाता है कि आपने जो फ़ोटो लिया है 11 फरवरी 2022 के बाद का लिया है, तो यहाँ पे इस वाले पे क्लिक करना है। फिर नीचे आना है, डिक्लेरेशन देना है और कैप्चा को डालना है। फिर एक ऑप्शन मिलेगा प्रीव्यू का, प्रीव्यू वाले पे आप क्लिक करेंगे। सारा डिटेल अगर आपका सही हो तो एक ऑप्शन मिलता है सबमिट का। अगर कुछ डिटेल गलत लगता है तो अभी एक ऑप्शन मिलता है एडिट मॉडिफाई का, आप इस पर क्लिक करके एडिट कर सकते हैं। जैसे ही आप सबमिट पे क्लिक करेंगे बोला जाएगा कि श्योर है, अगर आप सबमिट करना चाहते हैं तो ओके पे क्लिक करें। इस प्रकार लोडिंग लेगा। अगर आपसे पेमेंट लिया जाएगा तो आपको पेमेंट गेटवे खुलेगा, यहाँ से मेक पेमेंट पे क्लिक करेंगे। आपका जो फॉर्म है यहाँ पे रिसिप्ट हो गया है, यहाँ पे ओके पे क्लिक करेंगे और यहाँ से आप चाहे तो इसका प्रिंट ले सकते हैं। अगर आपको पेमेंट करना है तो यहीं से आप पेमेंट भी कर सकते हैं। इसका प्रिंट आप ले लेंगे। प्रिंट लेने के बाद इसको आपको जो है संभाल कर रख लेना है अपने पास और पेमेंट करना होगा तो यहीं से आप पेमेंट करेंगे।
तो दोस्तों ये एक कंप्लीट प्रोसेस था SSC Phase 10 का फॉर्म फिलअप करने का। मैं आशा करता हूँ जो भी जानकारी हमने आपको दिया समझ में आया होगा। फिर भी किसी भी प्रकार के आपके मन में डाउट है, कन्फ्यूजन है, आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।